एक आकर्षक व्यक्तित्व के लिए व्यक्ति की हाइट बहुत मायने रखती है और हर कोई चाहता है कि उसकी हाइट अच्छी हो। दोस्तों, हम लोग इंसान हैं और हम लोगों की बॉडी की खास बात यह है कि इसे हम अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं। यानी कि हम चाहे तो मोटे हो सकते हैं, चाहे तो पतले हो सकते हैं और अपनी हाइट को भी बढ़ा सकते हैं। आज साइंस इतना ज्यादा प्रोग्रेस कर चुका है कि ये कोई बड़ी बात नहीं है। हम लोगों की जो हाइट होती है वो मात्र चार चीजों पर डिपेंड होती है। पहला जेनेटिक, दूसरा डाइट, तीसरा एक्सरसाइज और चौथा एज। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इसी के बारे में बताऊंगा, साथ ही आप लोगों को हाइट बढ़ाने वाले कुछ टिप्स दूंगा जो कि सारे साइंटिफिकली प्रूवन हैं और इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप लोगों में से नब्बे फीसदी लोगों के मन में एक ही सवाल आता है कि हम लोगों की हाइट कितनी उम्र तक बढ़ सकती है। तो दोस्तों, बहुत से लोगों का यह मानना है कि हम लोगों की हाइट 20 प्लस होने के बाद नहीं बढ़ता है और हाँ, ये बात सही है, लेकिन पूरी तरह से सही नहीं है। हमारा कद लंबा होगा या फिर हम छोटे कद के रह जाएंगे, यह बहुत ही हद तक हमारे जीन पर निर्भर करता है। वैज्ञानिकों के अनुसार 60 टू 80 परसेंट लंबाई जीन के कारण निर्धारित होती है, यानी कि आपके पेरेंट्स की जो हाइट है उस पर डिपेंड करता है कि आपके पेरेंट्स की हाइट कैसी है। और ये जरूरी नहीं है कि आपकी लंबाई आपके पेरेंट्स की लंबाई के बराबर होगी। कभी-कभी ये देखा गया है कि आपके पेरेंट्स की लंबाई कम होती है लेकिन आपकी लंबाई बहुत अधिक हो जाती है। पर कुछ-कुछ मामलों में लोगों की हाइट कम रह जाती है, लेकिन ये बहुत कम लोगों के साथ ही होता है। पर इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपकी हाइट कम है तो आप इसे कुछ तकनीक की मदद से बढ़ा सकते हो। तो आपको हाइट बढ़ाने के लिए करना क्या है? दोस्तों, हम लोगों की बॉडी में बहुत सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं, यानी कि कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिसे अगर आप दबाओगे तो उसका प्रभाव हमारे बॉडी के अलग-अलग हिस्सों पर पड़ता है। तो हाइट बढ़ाने के लिए आपके बॉडी में दो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स हैं। पहला आपके अंगूठे का जो आगे का एरिया है और दूसरा आपके पैर के अंगूठे का जो आगे का एरिया है वो। वैज्ञानिकों का मानना है कि ये दोनों पॉइंट्स जो होते हैं इनका डायरेक्टली संपर्क हमारे पीयूष ग्रंथि से होता है और जब हम लोग इन पॉइंट्स को पुश करते हैं तो हमारे जो पीयूष ग्रंथि होती है वो बहुत ही अधिक प्रभावित होती है और जिसकी वजह से एच जी एच यानी कि ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन बहुत अधिक मात्रा में रिलीज होती है और ये वही हार्मोन है जो कि हमारी बॉडी को बढ़ाता है। अब टिप्स नंबर दो की बात करते हैं। दोस्तों, आप लोग ये भली भांति जानते होंगे कि हम लोगों की बॉडी के लिए स्लीप यानी सोना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या आपको पता है अगर आपको अपने हाइट को और भी ज्यादा बढ़ाना है तो आपको रोजाना सात से आठ घंटे की नींद जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि एच जी एच यानी ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन जो होती है वो सोने के समय सबसे ज्यादा रिलीज होती है, यानी कि वो जितना ज्यादा बढ़ेगा आपकी हाइट भी उतनी ज्यादा बढ़ेगी। दोस्तों, टिप्स नंबर तीन है डाइट, यानी कि अगर आपका खान पान सही है तब आपके हाइट को बढ़ाने से कोई नहीं रोक सकता।
आप तो ये जानते ही होंगे कि प्रोटीन से हम लोगों की बॉडी के जितने भी मसल्स होते हैं और टिश्यूज होते हैं वो बनते हैं। इसलिए height बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट माना जाता है वह है प्रोटीन। इसलिए आपको डाइट में प्रोटीन को लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अगर आप एक नॉन वेजिटेरियन हो या फिर मांसाहारी व्यक्ति हो तब आपको बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन के सोर्स मिल जाते हैं। आप मीट, एग, फिश इस तरह की बहुत सी चीज़ों को खा सकते हो। लेकिन अगर आप एक वेजिटेरियन व्यक्ति हो तो आपके लिए दूध और सोयाबीन से अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता। सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है और यह एक ऐसी चीज है जो हर एक गली के दुकान पर आपको मिल जाएगी और यह बहुत सस्ती भी होती है। इसलिए अगर आप अपनी height को बढ़ाना चाहते हैं तो आप दूध, दूध से बनी चीजें, सोयाबीन या फिर मूंगफली, मूंग की दाल, इस तरह की चीजें खाकर शरीर को प्रोटीन से पोषित कर सकते हैं। दोस्तों, टिप्स नंबर चार है एक्सरसाइज। आप में से सभी को पता होगा कि एक्सरसाइज करने से हमारी height बढ़ सकती है, लेकिन सही मायनों में किसी को भी ये नहीं पता कि कौन सी एक्सरसाइज करने से हमारी जो height होती है वो तेजी से बढ़ेगी। तो दोस्तों, आप लोगों को सात ऐसे एक्सरसाइज के बारे में बताता हूं जिसे अगर आप लगातार एक महीने तक कर लेंगे तो आपको उसका असर देखने को मिलेगा। Exercise number one, wall stretch. इसमें आपको करना कुछ नहीं है, आपको अपने आगे एक खंबे को या फिर दीवार को पकड़ के खड़ा हो जाना है और अपने पैरों को सीधा कर लेना है और अपने आप को आगे की ओर पुश करना है। ये कुछ इस प्रकार से। Exercise number दो, pelvic shift and Pilates roll over. इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको जमीन में सीधे लेट जाना है और अपने पैरों को आगे की ओर लाना है और अपने पेट को ऊपर की ओर उठाना है और उसके बाद जब ये हो जाए तब अपने पैरों को पीछे की ओर ले जाना है, कुछ इस प्रकार से, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। एक्सरसाइज नंबर तीन, कोबरा स्ट्रेच। इसमें आपको करना कुछ नहीं है, आपको जमीन में सीधे लेट जाना है और अपने हाथों को नीचे रख के अपने बॉडी को ऊपर की ओर खींचना है, कुछ ऐसा। एक्सरसाइज नंबर चार, टचिंग टोज। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको जमीन में सीधे खड़े हो जाना है और अपने हाथों को जमीन में सटाने की कोशिश करना है। पता है शुरू शुरू में नहीं होगा, लेकिन आपको इसे रेगुलर करते रहना है। इस एक्सरसाइज को करने से आपके बैक के जो स्पाइनल कॉर्ड्स होते हैं वो खुलते हैं और वही जो होता है जो आपके हाइट्स को बहुत अधिक बढ़ा सकती है। Exercise number five, forward spine stretch. इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको जमीन पर सीधे बैठकर अपने एक पैर को आगे करके उसमें आपको सिर से सटाने की कोशिश करना है। Exercise number six, hanging bar. आप लोग ये भली भांति जानते होंगे कि हैंगिंग बार एक्सरसाइज हम लोगों के height के लिए कितना ज्यादा जरूरी है। आप इस एक्सरसाइज को रोजाना 10 मिनट जरूर करें। अब आखिरी एक्सरसाइज की बात करते हैं जिसे कहते हैं स्कीपिंग, यानी कि आप जितना हो सके जंप करो। जब आप जंप करते हो तो हम लोगों के बॉडी के जो लॉक पार्ट होते हैं वो खुलने लगते हैं और उससे एच जी एच यानी ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स और भी अधिक मात्रा में रिलीज होता है।
तो आपको इन सात एक्सरसाइजेस को 30 मिनट रेगुलर जरूर करना है। आप इन एक्सरसाइजेस को मात्र 30 दिनों तक करो, उसके बाद आपको खुद इसका असर देखने को मिल जाएगा। तो अब सबसे आखिरी टिप्स के बारे में बात करते हैं और यह सबसे ज्यादा इफेक्टिव चीज है। आपको अपनी हाइट को बढ़ाना है तो आपको अपने चलने और बैठने के स्टाइल को चेंज करना होगा। चलने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो अपने स्पाइनल कॉर्ड को सीधा करके चलना है, यानी कि जो आपकी रीढ़ की हड्डी है ना, उसे सीधा करके चलना है। आपकी रीढ़ की हड्डी का सीधा होना आपके हाइट पर बहुत ही ज्यादा डिपेंड करता है। और बैठते समय भी लोग यही गलती करते हैं कि आगे की ओर झुक कर बैठते हैं, जिस वजह से जो स्पाइनल कॉर्ड होता है वो और भी ज्यादा टेढ़ी हो जाती है और उसकी हाइट बढ़ने के बजाय और रुक जाती है। इसलिए आप आगे से जब भी बैठो तो अपने स्पाइनल कॉर्ड को सीधा करके ही बैठो। और यह बात पूरी तरह से साइंटिफिकली प्रूवन है, यानी कि वैज्ञानिक द्वारा प्रूव कर दिया गया है कि आपका स्पाइनल कॉर्ड का सीधा होना आपके हाइट में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और अगर आपको चलना भी है तो आपके स्पाइनल कॉर्ड को सीधा करके ही चलना है। इस बात को अपने मन में पूरी तरह से बिठा लें, गांठ बांध लें। और इसका एक और फायदा है, अगर आप इस तरह से अपने स्पाइनल कॉर्ड को सीधा करके चलते हो, उठते बैठते हो, तो कभी भी आपको बैक पेन की समस्या नहीं होगी। तो दोस्तों, आप लोगों को जितने भी टिप्स मैंने बताया, यह टिप्स की मदद से लाखों लोगों ने अपने हाइट को बढ़ाया है। और अगर आप भी इसे रेगुलर फॉलो करते हो तो आप भी अपनी हाइट को बहुत ही अधिक बढ़ा सकते हो। थोड़ा पेशेंस रखना और इस टिप्स को रेगुलर फॉलो करते रहना, यकीन मानो आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा। आई होप आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को किसी एक मित्र के साथ शेयर करना और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाना।